नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार एक बार फिर से Tathagat IAS Academy में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम देश के पहले संविधान संग्रहालय पर चर्चा करेंगे। आखिर संविधान संग्रहालय को बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? तो आधुनिक शोध और आधुनिक तकनीक के माध्यम से लोगों को संविधान के बारे में बताना या संविधान के बारे में जागरूक करना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो आखिर ये संविधान संग्रहालय कहां और कौन बनवा रहा है, इस पर हम आज चर्चा करेंगे। तो ये संविधान संग्रहालय भारत के संविधान को अपनाने की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर OP JINDAL global university यानी जेजीयू भारत का पहला संविधान संग्रहालय शुरू करने जा रही है। तो जो भारत की जो एक प्रतिष्ठित ग्लोबल यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है OP JINDAL global university, वो इस संविधान संग्रहालय को शुरू करने जा रही है। इस संग्रहालय का आखिर नाम क्या होगा? तो इस संग्रहालय का जो नाम है, वो जो प्रस्तावित नाम है वो है constitution academy and the right and freedom museum. तो ये इसका नाम रखा गया है। इस संग्रहालय का प्रस्तावित उद्घाटन 26 नवंबर 2024 को जेजीयू परिसर में किया जाएगा। तो जो जेजीयू का परिसर है वहां पर इसका उद्घाटन किया जाएगा। वहीं जेजीयू के कुलाधिपति, जो जेजीयू यूनिवर्सिटी यानी कि जो है इसके कुलाधिपति बीजेपी सांसद navin जिंदल हैं। जो बीजेपी के सांसद हैं navin जिंदल, वो यहां के कुलाधिपति हैं। उनका कहना है, उन्होंने इसके उद्घाटन समारोह में कहा था कि यह संग्रहालय भारत के संविधान के तहत एक राष्ट्र के रूप में एकजुट होने की हमारी यात्रा को समर्पित है। हमारी विविधताओं के बावजूद संविधान हमारी राष्ट्रीय पहचान के एकीकृत प्रतीक के रूप में खड़ा हुआ है, जो विविधता में एकता के सिद्धांत को दर्शाता है। तो ऐसा मानना था navin जिंदल जी का। वहीं जेजीयू के संस्थापक कुलपति सी राजकुमार ने संग्रहालय को एक ऐसा मंच बताया है, जो वहां के कुलपति हैं सी राजकुमार, वो बताते हैं कि इस जो संग्रहालय है वो एक ऐसा मंच है जो जीवित और सांस लेते तथा बढ़ते दस्तावेजों के रूप में प्रदर्शित किया जाएगा। उन्होंने आगे कहा कि इस संग्रहालय के लिए हमारा दृष्टिकोण भारत के संविधान के निर्माण और निर्माताओं दोनों को प्रदर्शित करना है। इसमें संविधान सभा के सदस्यों बहसों और विचार विमर्शों के प्रोफाइल भी शामिल होंगे, बल्कि प्रोफाइल से भी कहीं ज्यादा मटेरियल यहां पर उपलब्ध होगा, जिन्होंने संविधान को आकार दिया, लेखन किया और इन सभी का यहां पर वर्णन किया जाएगा। वहीं BN RAO ने संविधान का प्रारूप तैयार किया था, तो PREM BIHARI RAIZADA ने संविधान को अपने हाथों से कलमबद्ध किया था। यह हम सब जानते हैं कि संविधान सभा का सलाहकार 1946 ईस्वी में BN RAO को नियुक्त किया गया था। वहीं भारतीय संविधान का पहला प्रारूप भी BN RAO ने ही तैयार किया था। BN RAO की जो तारीफ थी वो डॉक्टर BR Ambedkar ने भी की थी कि जितना श्रेय संविधान निर्माण का मुझे दिया जाता है उतना ही या उससे थोड़ा कम जो उसका श्रेय है वो BN RAO को भी देना चाहिए या इतना क्रेडिट उनको भी देना चाहिए। PREM BIHARI RAIZADA के बारे में जैसा कि हम लोग सब जानते हैं कि PREM BIHARI RAIZADA ने भारत के संविधान को अपने हाथों से लिखा है। वो दिल्ली के कातिब थे। उन्होंने ये संविधान ऐसे ही नहीं लिखा, ये सब लिखने के लिए उन्हें संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा था कि आप भारत के संविधान को कलमबद्ध करें। उसके बाद ही वो PREM BIHARI RAIZADA इस काम के लिए तैयार हुए थे। पर उन्होंने एक शर्त रखी थी। पहली ये कि वो इस संविधान को लिखने के एवज में कोई पारिश्रमिक या मेहनताना नहीं लेंगे, और दूसरी बात ये कि संविधान के हर पन्ने पर, यानी जिस पन्ने को वो लिखेंगे हर पन्ने पर वो अपने हस्ताक्षर भी करेंगे। उनकी ये जो बात थी, PREM BIHARI RAIZADA की ये जो मांग थी, उसे संविधान समिति ने सहर्ष स्वीकार कर लिया था और उसके बाद में ही PREM BIHARI RAIZADA ने भारत के संविधान को कलमबद्ध किया था। आगे वो ये कहते हैं राजकुमार जी कि संग्रहालय में व्यापक ऐतिहासिक डेटा होगा, जो व्यापक बड़े पैमाने पर यहां पर एक डेटा होगा जो यह प्रदर्शित करेगा कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, यानी संविधान को अपनाने से पहले क्या-क्या गतिविधियां हुई, कौन-कौन सी चर्चाएं हुई, किन सब चीजों को नकारा गया, किन को स्वीकार किया गया, कितने देशों की यात्रा की गई, किन देशों के संविधान के अध्ययन करने के बाद हमने अपनी अनुकूल परिस्थिति अनुकूल उन अंशों को अपने संविधान में शामिल किया। तो ये सारे तथ्यों को यहाँ पर शामिल किया जाएगा। साथ ही संग्रहालय में मौलिक अधिकारों के विकास और भारतीय समाज पर संविधान के प्रभाव को भी प्रदर्शित किया जाएगा। तो इन सब चीजों से जुड़ी सामग्रियां, मसलन संविधान हमें क्यों चाहिए, संविधान हमने क्यों बनाया, संविधान को बनाने में क्या-क्या दुश्वारियां आईं, संविधान पर कितने लोगों ने चर्चा की, कितने दिन तक चर्चा की, संविधान को लिखने के लिए कागज कहां बनाया गया, कितनी इंक यानी स्याही यूज की गई, कितने पेन यानी फोल्डर, जो पेन फोल्डर वगैरह थे उनको यूज किया गया था, किस तरीके से इस संविधान को बाकायदा लिखा गया, वही किस गैस में हम इसको प्रिजर्व करके रखते हैं, कितना खर्चा आया, ये सारी जो चीज़ें, ये जो सारी बातें हैं, ये बच्चों को वहाँ बताई जाएंगी। जो भी आगंतुक हैं वो यहाँ पर इस संविधान को बनते और जीवंत होते हुए देख सकते हैं। तो आज के जो हमारा टॉपिक जो था वो यहीं तक था और हम कल फिर किसी नए टॉपिक के साथ आपसे फिर से रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।